सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजू पंडित और स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल Apna Ghar Apni Property पे। सो दोस्तों, हम पहले की तरह ही आपके लिए इस बार भी बहुत ही बेहतरीन लोकेशन पे बहुत ही बेहतरीन UNDER CONSTRUCTION FLAT आपके लिए लेके आए हैं। दोस्तों मैं बात करूँ इस लोकेशन की, इस लोकेशन का नाम है कल्याण नगर, यानी कि RAHARABAZAR, सामने RAHARABAZAR है। RAHARABAZAR से चार से पाँच, पाँच मिनट वॉकिंग डिस्टेंस पे ये लोकेशन आपको मिलेगा। पास में ही आपको यहाँ से बाय वॉकिंग डिस्टेंस पे आप khardah STATION दस मिनट में आप पहुँच सकते हैं।
वॉकिंग
दोस्तों अगर मैं बात करूँ कल्याण नगर बस स्टैंड से तीन मिनट के लोकेशन, तीन मिनट के वॉकिंग डिस्टेंस पे ये फ्लैट आपको दिखेगा। दोस्तों सबसे बड़ी बात मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जिस लोकेशन पे ये फ्लैट है बहुत ही शांत, बहुत ही पीसफुल इलाका है। आप एक बार आसपास के नज़ारे को देखिए और आप खुद ही समझ सकते हैं कि पास में तालाब और इधर के जो, अ, व्यूज़ हैं, जिस तरीके, जिस इन्वायरमेंट में ये फ्लैट हम आपके लिए लेके आ रहे हैं, एक बार इस नज़ारे को देखिए। इस तरीके से आप खुद ही समझ सकते हैं कि कितने पीसफुल इलाके में हमारा आज का जो फ्लैट आपके लिए लेके आए हैं वो फ्लैट अवेलेबल है। आप यहाँ से सीधा रो देख सकते हैं, बहुत ही सुंदर, बहुत ही, आ, ग्रीनी का काफ़ी ख्याल रखा गया, पेड़ पौधे आपको हर जगह दिखेंगे। बहुत ही सुंदर सा इलाका है। और हमारा मेन फ्लैट है जो हम आपके अंदर, जो मेन फ्लैट के अंदर हम आपको ले जाने वाले हैं, वो ये रहा हमारा मेन UNDER CONSTRUCTION FLAT। अभी जो हम फ्लैट में एंटर करने वाले हैं, इस फ्लैट में तीन एरिया वाले आपको, अ, हम फ्लैट दिखाने वाले हैं, यानी कि एक आठ सौ बीस स्क्वायर फीट का, सात सौ स्क्वायर फीट का और छः सौ पचास स्क्वायर फीट का एरिया का फ्लैट हम आपको दिखाने वाले हैं। लास्ट तक बने रहिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब हमारे लिए हमें काफ़ी सपोर्ट और मोटिवेट करता है और भी अच्छे अच्छे प्रॉपर्टी और फ्लैट लाने के लिए। अगर मैं बात करूँ दोस्तों, ये फ्लैट जून में आपको हैंड ओवर मिल जाएगी। और चलते हैं, दिखाते हैं आपको कि कौन-कौन सा फ्लैट हमारा अभी अवेलेबल है। सो दोस्तों अभी हम, आ, ले चलते हैं आपको फ्लैट के अंदर और कुछ इस तरीके से आपको एंट्रेंस देखने को मिलेगा और हम आपको दिखाते हैं कि कौन-कौन सा फ्लैट अभी अवेलेबल है और फ्लैट के अंदर जाके हम आपको दिखाएंगे कि क्या-क्या चीज़ें, क्या-क्या फैसिलिटी आपको फ्लैट के अंदर मिल रही है। सो दोस्तों अभी हम आ चुके हैं THIRD FLOOR पे। THIRD FLOOR पे हम आपको जो हमारा फ्लैट अवेलेबल है वो हम दिखाने जा रहे हैं। दोस्तों अभी मैं एरिया की बात करूं इस फ्लैट का तो आठ सौ बीस स्क्वायर फीट का ये फ्लैट है, जिसमें आपको दो बेडरूम यानी कि 2 BHK FLAT आपको ये अवेलेबल है, यानी कि 2 BHK आठ सौ बीस स्क्वायर फीट के एरिया पे। तो दोस्तों हम इंटर कर रहे हैं हमारे इस फ्लैट में। आप ये हमारा एंट्रेंस है। आप जैसे ही इंटर करते हैं फ्लैट के अंदर, आप फ्लैट के अंदर इंटर करते ही आप आ जाते हैं हॉल प्लस डाइनिंग एरिया, ये हमारा हॉल प्लस डाइनिंग एरिया और साथ ही साथ इसके साथ अटैच्ड हमारा किचन एरिया है। ये किचन एरिया है और काफ़ी अच्छे स्पेस के साथ आपको ये किचन एरिया मिल रहा है, जहाँ पे आपको वेंटिलेशन का काफ़ी अच्छा प्रॉपर ध्यान रखा गया है। यहाँ पे आप अपना चिमनी वगैरह सब यूज कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे तरीके से आपको वेंटिलेशन का सुविधा यहाँ पर ये किचन एरिया हुआ, ठीक है। दोस्तों आप इसी हॉल के साथ आपका अटैच्ड ये कॉमन वॉशरूम है, कॉमन बाथरूम। ये जब आपको हैंडओवर होगा तो पूरे प्रॉपर टाइल्स मार्बल्स के साथ आपको ये पूरा फ्लैट आपको हैंडओवर किया जाएगा, ठीक है। ये हमारा कॉमन वॉशरूम है, यहाँ भी आपको प्रॉपर वेंटिलेशन का काफ़ी अच्छा सुविधा यहाँ पर दिया गया है। दोस्तों अभी हम चलते हैं हमारा मास्टर बेडरूम। ये हमारा मास्टर बेडरूम एरिया है। ये मास्टर बेडरूम एरिया में आप देखिए कि जो हमारा ये फ्लैट है, अगर मैं इसकी फेसिंग की बात करूं दोस्तों तो SOUTH NORTH EAST तीन तरफ से आपको ये फेसिंग मिल रहा है, यानी कि आपको तीनों तरफ से OPEN मिल रहा है। आप देख सकते हैं खुद ही, यहाँ पर आपको प्रॉपर तरीके से लाइटनिंग का ध्यान रखा गया है। पूरे फ्लैट में आपको कभी भी लाइटनिंग का दिन में प्रॉब्लम नहीं होने वाला है, यानी कि काफ़ी अच्छे स्पेस के साथ आपको ये मास्टर बेडरूम, इसके साथ हमारा ये अटैच्ड ये बाथरूम है, पर्सनल बाथरूम है अटैच्ड, ठीक है। आ, और इधर आप वार्डरोब आप इस बना सकते हैं इसको, ये वार्डरोब आप इसको बना सकते हैं, अलमारी वगैरह कपड़ा वगैरह सब रखने के लिए। तो ये हमारा था हमारा मास्टर बेडरूम एरिया। दोस्तों इसके साथ ही आप यहाँ पर सेकंड बेडरूम में आप इंटर करते हैं। सेकंड बेडरूम में भी आपको काफ़ी अच्छे वेंटिलेशन यानी कि काफ़ी अच्छी लाइटनिंग का प्रॉपर सुविधा दिया गया है यहाँ पर भी, ठीक है। आप सामने व्यू देखिए कितने प्रॉपर तरीके से बहुत ही सुंदर नज़ारा आपको देखने को सामने का यहाँ पर मिलेगा। और इसके साथ ही आपको अटैच्ड बालकनी दिया गया है। आप यहाँ पे आ, ये हमारा अटैच्ड बालकनी है। एक बार बालकनी का व्यू देख लीजिए। यहाँ से आप बैठ के सामने तालाब पड़ रही है और काफ़ी अच्छी ब्यूटीफुल ग्रीनी एरिया आपको सामने, आपको इन्वायरमेंट बहुत बढ़िया परिवेश आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर आप ऊपर देख सकते हैं, ऊपर में है हमारा, आप वहाँ पर सामान वगैरह जो अगर आपका है तो वहाँ पर आप सामान वगैरह रख सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से आपको दोस्तों ये हमारा 820 स्क्वायर फीट का 820 स्क्वायर फीट का SOUTH NORTH और EAST फेसिंग का फ्लैट ये 3rd FLOOR में है। इसी तरीके का पूरा सेम इसी तरीके का फ्लैट आपको 1ST FLOOR, 2ND FLOOR और ये 3rd FLOOR जिसका मैं अभी वीडियो आपको दिखा रहा हूँ, तीन फ्लैट अवेलेबल है 820 स्क्वायर फुट एरिया का, same 1ST FLOOR, 2ND FLOOR और 3rd FLOOR में। तो दोस्तों ये रहा हमारा इस फ्लैट का जो मैंने आपको बताया। अभी हम चलते हैं दूसरे FLAT में। तो मैंने आपको आठ सौ बीस स्क्वायर फीट वाले जो भी मैंने FLAT का DETAILS आपको दिया। अभी हम चलते हैं सेकेंड FLOOR पे। अभी हम हैं सेकेंड FLOOR पे और सेकेंड FLOOR पे आपको SOUTH, SOUTH और WEST की तरफ से जो OPEN FLAT है उसको दिखाने जा रहे हैं। और एरिया अगर मैं बताऊं तो लगभग 650 स्क्वायर फीट का सुपर बिल्डअप एरिया आपको यहाँ पर मिल रहा है। और ये हमारा इस FLAT का इंट्रेंस पॉइंट है। आप जैसे ही इंटर करते हैं, इंटर करते ही आप hall plus dining, hall plus dining area में पहुंचते हैं। और यहाँ पर आप आते ही आपको इधर, अ, कॉमन वॉशरूम मिलेगा। अच्छे स्पेस के साथ आपको वॉशरूम मिल रहा है। एक बार आप वॉशरूम देख लीजिए, अच्छे स्पेस के साथ आपको वॉशरूम मिल रहा है, ठीक है। और अगर हम हॉल प्लस डाइनिंग एरिया से अटैच्ड हमारा मास्टर बेडरूम एरिया है, ये हमारा मास्टर बेडरूम एरिया और काफ़ी अच्छे वेंटिलेशन के साथ आपको मिल रहा है। प्रॉपर एक काफ़ी बड़े स्पेस का विंडो आपको देखने को मिल रहा है, जिससे कि लाइटनिंग की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके साथ हम अटैच्ड हमारा बड़ा एरिया के साथ आपको एक पर्सनल बाथरूम एरिया आपको मिल रहा है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा मास्टर बेडरूम। और इसी के साथ आपको जैसे आप यहाँ से, अ, आगे आते हैं तो यहाँ पे आपको हमारा सेकंड बेडरूम का आपको यहाँ पर सेकंड बेडरूम देखने को मिलेगा प्रॉपर वेंटिलेशन के साथ। जैसा कि मैंने कहा व्यूज़ बहुत अच्छे हैं। दूसरी बात, आपको विंडोज़ काफ़ी बड़े-बड़े मिल रहे हैं, जिससे कि लाइटनिंग की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और यहाँ से आप एंटर करते ही ये हमारा बालकनी एरिया है और बालकनी एरिया से आपको देखिए व्यू कितना सुंदर देखने को मिल रहा है। यानी कि इस FLAT का अगर बताऊं तो SOUTH और WEST OPEN है इस FLAT का। दोस्तों ये था 650 square feet, अ, सुपर बिल्डअप एरिया वाले FLAT. अभी हम चलते हैं नेक्स्ट में। सो, दो FLAT बारी-बारी दिखाने के बाद हम आपको लास्ट जो अवेलेबल FLAT है, जो कि 700 square feet super buildup area के साथ अवेलेबल है और 1ST FLOOR पे है। 1ST FLOOR पे हम चलते हैं, हमारा जो लास्ट अवेलेबल FLAT 700 square feet super buildup area वाले, ये कुछ एंट्रेंस आपको दिख रही है। और जैसे ही आप एंटर करते हैं आप हॉल प्लस डाइनिंग एरिया में आप पहुंच जाते हैं, जिसके साथ आपको OPEN एरिया किचन यहाँ पर मिल रहा है। OPEN एरिया किचन है ये, यहाँ पर आप OPEN एरिया, आपका OPEN एरिया किचन मिल रहा है और काफ़ी अच्छे व्यूज़ के साथ आपको मिल रहे हैं। यहाँ पे सामने आप, तालाब का काफ़ी अच्छा व्यूज़ यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको कॉमन वॉशरूम है। ये कॉमन आपका वॉशरूम, अ, काफ़ी अच्छे स्पेस के साथ मिल रहा है, कॉमन वॉशरूम। और इसके साथ आपका अटैच्ड ये हमारा मास्टर बेडरूम एरिया है। मास्टर बेडरूम एरिया ये आपको मिल रहा है, जिसके साथ आपको अटैच्ड यहाँ पर कॉमन, अ, सॉरी पर्सनल आपको वॉशरूम यहाँ पर देखने को मिल रहा है। दोस्तों अगर मैं बताऊं इसकी ओपनिंग को किस किधर से OPEN है, फेसिंग इसका क्या है, तो ये आपका NORTH और WEST फेसिंग के साथ आपको मिलता है। यानी कि यहाँ भी आपको आपके काफ़ी अच्छे स्पेस के साथ आपको विंडोज़ मिल रहे हैं। प्रॉपर वेंट, प्रॉपर आपको लाइटनिंग की आ, कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं होने वाली है। दोस्तों ये मैंने मास्टर बेडरूम दिखाया, किचन दिखाया, बाथरूम दिखाया, कॉमन वॉशरूम दिखाया। अभी हम यहाँ से एंटर करते ही चलते हैं हमारा सेकेंड बेडरूम। सेकेंड बेडरूम में एंटर करते ही आपको कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिल रहा है सेकेंड बेडरूम। इसके साथ हमारा अटैच्ड बालकनी है और बालकनी आप जब एंटर करते हैं तो यहाँ पर आप सामने का नज़ारा देखिए कितना प्यारा है। यहाँ पर बैठ के आप कॉफ़ी, चाय शाम का सुबह का पी सकते हैं और इस नज़ारे का एंजॉय कर सकते हैं। तो दोस्तों यही रहा हमारा टोटल FLAT जो भी आपको मैंने दिखाया, ठीक है। सो अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर लिफ्ट अवेलेबल है कि नहीं। दोस्तों आपको लिफ्ट अवेलेबल है लेकिन पार्किंग आपका अवेलेबल नहीं है, पार्किंग अवेलेबल नहीं है। और दोस्तों यहाँ पे अगर मैं क्या अगर रेट है इस सब की बात करूँ तो पर स्क्वायर फीट पच्चीस सौ रुपये आपको पड़ेंगे, यानी कि पच्चीस सौ रुपये पर स्क्वायर फीट का रेट यहाँ पे आपका पड़ रहा है। लेकिन ये भी नेगोशिएबल है अगर आप अर्ली बुकिंग करते हैं तो। अर्ली बुकिंग पे आपको अच्छा डिस्काउंट आपको मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों अभी हम ये समझते हैं कि लिफ्ट जो मैंने कहा अवेलेबल है, लिफ्ट और मदर मीटर के अलग से सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ पे करने होंगे और साथ ही साथ वन परसेंट का जीएसटी भी यहाँ पर आपको पे करने होंगे। सो दोस्तों जो ओवरऑल मैंने आपको जो बाकी DETAILS था वो मैंने आपको दे ही दिया है, ठीक है। अगर आप दोस्तों आ, आपको ये लोकेशन वगैरह आपको पसंद आया हो और आप चाहते हैं कि हम विजिट करना चाहते हैं इस FLAT का, हम देखना चाहते हैं, तो आप स्क्रीन पे आपको नंबर दिया गया है विजिट करने के लिए, उस पर आप कॉल कीजिए। कॉल करके आप यहाँ पर विजिट कर सकते हैं, देख सकते हैं और देखने के बाद अपना डिसीजन बना सकते हैं, क्योंकि बहुत ही ब्यूटीफुल एरिया में आपको ये मिल रही है। लोकेशन वाइज भी बहुत बढ़िया है और साथ ही साथ आपका आसपास का जो मैंने एरिया दिखाया वो भी बहुत ही खूबसूरत नज़ारा आपको देखने को मिलेगा। ये मैं आपको वीडियो में दिखा रहा हूँ, आप जब यहाँ पहुँचेंगे तो आप खुद ही महसूस करेंगे कि आसपास का एरिया और इन्वायरमेंट वाइज इन्वायरमेंट वाइज कितना ब्यूटीफुल ये जगह है। तो दोस्तों इसी के साथ मैं ये वीडियो आज ही ख़त्म करना चाहता हूँ और साथ ही साथ हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको अच्छे अच्छे flats और अच्छे अच्छे जगह का भी आपको प्रॉपर्टी का इसके बारे में पता चलता रहे हमारे चैनल के थ्रू। तब तक के लिए धन्यवाद।